बहुत सरे लोग का डाउट रहता है कि यह क्यू दिया गया है यहाँ पे मेरे कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है तो यहाँ पे HDMI पोर्ट आपको दिखाए दे रहे है याद रखिए है और सबसे पहला जू जू जैक दिखाए दे रहे है यहाँ पे पिंग कलर का वह है माइक के लिए दूसरा यहाँ पे दूस्तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने हो लाँ CPU के बैक पैनल के बारे में दूस्तो यहाँ पे जो अलग-अलग connections लगते है यहाँ पे वीजी लगता है यह पे power cable लगता है अगर आप अपने घर में सापसपाई कर रहे हो तो उस टाइम पे आपको डिटेच करना पड़ता है तो अगर आपको नहीं पता है तो ही देखिए पता है तो स्कीप कीजिए सीदी बात नो वक्वास मैं सतीश कंप्लिट टेगराओ चैनल में आप सबका सौगत करता हूँ चलिए यह वीडियो शुकरते है खास तो जैसी कि दोस्तों मैंने इंटर पार्ट में आप से कहा कि हम सीखने वाले CPU की बैक पैनल की connections तो चलिए प्रैक्टिकली सबसे पहले मैं आपको दिखाब यहां पे पावर केबल तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप को दिखा रहे यह पर पावर केबल और यह पावर केबल हमारे यहंनेás पर अपको आपको बताने समस्मार कंप्यूटर में यहां चाहिए अपसे अटेच करनी है कसमें थ्डी आपको तें ऑप दिक्वार चाहिए इसु कि ढॉनध के नंटीकिल 2.unta पर विसम got 15 17 00 01 01 zajs यहां पर यहां पर आपको दिखा रहा हैं कर दी है इसे डिटेच अगर करना है तो वस सीम्पली आपको इसमें से इसे खीच लेना है और इसके बाद यहां पर नीचे आपको दो स्लोट्स दिखाए दे रहे हैं एक पर पल कलर का और एक ग्रीन कलर का पर पल कलर में यहां पर हम कीबोड पीस टू अला लगाएंगे और यहां पर आपको लगाना है माउस पीस टू अला अभी पीस टू कीबोड और माउस कैसे रहते है इसके इमेज मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मेरे पास तो अभी यह अवैलेबल नहीं है और यह थोड़ी से पुरानी टेक्नलोजी हो चुकि है आज कोई पीस टू अला यू अभी आ चुका है USB कीबोड और माउस जो आगे दिखाऊंगा फिलाल हम नीचे नेक्स्ट पीन की तरफ बढ़ते है जो कि आपको दिखाए रहे यह है वीजी है वीडियो ग्राफिक अड़ाप्टर पीन यहां पे मॉनिटर की वायर लगती है जो कुछ इस तरह से लगती ज जाता है जिससे आपके मॉनिटर की उपर आप स्क्रीन देख पाते हो इस आउटपूड की मदद से दुस्तों और यह वीजी भी आजकल रिप्लेस हो चुका है HDMI में HDMI पीन कैसे रहती मैं आपको दिखाता हूं तो HDMI की पीन आपको दिखाए दे रहे कुछ इस तरह से रहती है अब मैं आपको दिखाता हूं कि यह कहां पे ऐटेश की जाती है मैं आपको यह पे स्क्रीन की ओपर दिखा रहा हूं यह पे मेरे कंपुटर में ग्रापिक काड लगा हूँ तो यहां पे HDMI पुर्ट आपको दिखाए दे रहे है याद रखिए और इसे पीन लगती है और HDMI आ आपको मिलता है और यह नई टेकनलोजी है तो कंप्यूटर खरीते समय आप ध्यान रखिए कि आपके कंप्यूटर में भी HDMI पोर्ट होना चाहिए बेसिकली यह ग्राफिक कार्ड पे HDMI पोर्ट है क्योंकि मैंने ग्राफिक कार्ड अलग से लगा है लेकिन आजकल ने कंप्यूटर के मदरबोर्ड के उपर यहां पे USB के बाजू में ही आपको HDMI मिल सकता है मिल जाएगा अगर आपने डिमांड की कि मुझे HDMI वाला ही मदरबोर्ड लेना है जिसमें वो सपोर्ट करता है अपको यह केबल अभी आटाच करके दिखाता हूँ यह बिल्कुल यह OSB के तरह केबल रहती है वैसी यह लगाते हैं दिखाता हूँ मैं आपको कैसे लगाना इसको तो यहां पर यह से नीकालना बस खीचना इसे लगाते समय याद रखिए कि यह उल्टा नहीं लग सकता तो यह नहीं लगेगा और जबरदस्ति करेंगे तो भी कुछ ना कुछ ढूट जाएगा जबरदस्ति मत कीजिए उसके बाद हम तीसरे पोर्ट की तरह बढ़ने वाले जहां पर हम अपना स्कैनर हमारा पें ड्राइव हमारा प्रिंटर सारी चीजे आजकल जो यहां पर लगा तो बहुत सिंपल है मुझे बैसे भी दिखानी की ज़रूद ने फिर भी अपने वीडियो में जैसे मैंने बोला हर एक चीज को में बताऊंगा तो यहां पर मैं अटेच करके इसे दिखाता हूं यहां पर यह मैं अटेच कर रहा हूं और यह अटेच हो चुकिए दिखाई इसे निकालना बहुत सिंपल है ऐसे फ्रंट साइड में भी यूस भी रहता है बैक साइड में भी यूस भी रहता है कंपिटर के तो आप कही भी चारों में से कही भी कौन सी भी पीन कही भी लगा सकते हैं जो पीन खाली है उसमें लगा तो बस दैट सिट इतना ही यूस भी इस card बोलते हैं और यह जो cable आपको दिखाए दे रही है यह RJ45 connector है basically और यह cable हम लोग लगाएंगे हमारे इस LAN card में जिस के थू हमारे computer में internet connected होता है internet connect करने के लिए हमें इसकी जरौत होती जब आपने इसे निकालना चाहोगे तो यहां पर आप गौर करोगे कि यहां पर एक छोटी सी पीन आपको नजर आ रही है इस पीन को आपको प्रेस करना होगा और फिर खीचना होगा याद रखिए लगाते समय आपको ऐसा कुछ करना नहीं है इस पीन के साथ लेकिन निकालत यहां पर audio का, audio jack आपको दिखाय दे रहे है, सबसे पेला जो jack दिखाय दे रहे है, यहां पर pink color का, वो है mic के लिए, दूसरा यहां पर दिखाय दे रहे है, green color का, मतलब exact green नहीं है, लेकिन आपर light green जो दिखाय दे रहे है आपको, उसमें आप audio output pin insert कर सकते हैं, जैसे कि यहां यहां पर मैं आपको दिखाता हूँ, यह pin है मेरी, right, 3.5 mm वाली pin, और 3.5 mm audio jack और यहां पर मैं इसे insert कर रहा हूँ, आप देख पाएंगे, इसके बाद आप music सुन सकते हैं, जो भी है, right, यहां पर आप उसकी pin लगा सकते हैं, music सुनने हो गारा के लिए, और तीसरा pin जो है, वो amplifier वाँ पर connect आप कर सकते हैं, तो यह audio की simple सी information, audio jack के बारे में ने बताया, और नीचे आपको जो दिखाए दे रहा है, DBI, Digital Video Interface, right, इसके लिए यहां पर है, जो कि आप अलग-अपके प्रोजेक्टर वगरा connect कर सकते हैं, प्रोजेक्टर इसके जरीए भी connect होते हैं, और HDMI cable भी यूज की जाती है, HDMI cable तो मैंने आपको पहले ही बता है, जिससे आप monitor की उपर high resolution अलग डिस्पले देख सकते हैं, और यहां पे graphic card में VGA भी दिया गया है, तो VGA तभी attach कीजिए जब आपके पास HDMI monitor अवैलेबल नहीं है, HDMI support नहीं कर आपका monitor तो you can use VGA, अगर है HDMI monitor तो go for it, तो इतने सारे connections मैंने आपको दिखा है, और साथी में मैं आपको बता हूँगा कि यहां पे plus plus नीचे जो दिखाई दे रहा है, यहां पे extra कोई भी card अगर लगाते है, तो उसके connections यहां पे आपका output मिलेंगे, बहुत सरो लोग का doubt रहता कि यह क्यू दिया गया है, तो य computer में LAN card नीच चल रहा है, LAN card याने की network interface card, NIC card खराब हो गया है, तो आप नया card यहां पे लगा कि उसका output यहां पे graphic card के नीचे से ले सकते है, तो यह पूरा back panel है हमारा, जिसमें मैंने आपको अलग-लग connections बताए, पूरी detail में जानकारी मैंने दी, मुझे पताए कि यह बहु